सावनेर में पुरातन महत्वर प्राप्त शहर सारस्वत्पुर जो आज सावनेर शहर के नाम से जाना जाता है यह कोला नदी के तड़ पर इस्थित भव्वे हेमान पंती मंदिर और परिसर महाशिवरात्री के पावन परोपर रोशनाई से जगमगा उठा है तीसले चरण के कोरुना में कमी के चलते सरकाद वारा कोविन नियमों को कुछ शितल करने से पिछले दो वर्षों से कोरुना का दंश छेल रहे शिव भगत इस वर्ष चराचर से बास करने वाले भगवान शिव का दर्शन करने को आतूर है जैमनी अश्मेग इस पौरानिक ग्रंद के अनुसाई यमराज की ससुराल सामने शहर यह एतिहासिक पौरानिक नगरी सारस्वत पूर है वदापर युग में महाभारत युद के उपरांद पांडवों ने दिगवजे हेतू छोड़ा गया शामकर्ण नामक अश्व उत्तर भारत से दक्षीन की और जाते हुए सामने नगरी के सीमा में पहुचने पर ततकालिन राजा वीरकर्मा के पुत्रों ने उसे रोक कर पांडवों को युद्ध के लिए ललकारा और पांचों पुत्र उस युद्ध में वीरगती को प्राप्त होने पर राजा वीव वर्मा क पुत्री मालनी जो की शिवभक्ती उसने युद्ध को जारी रखते हुए पांडव सेना में भगदर निर्मान कर तैस नहस कर दी यहां वृतान नारद मुनी द्वारा भगवान श्री कृष्ण को पता चलने पर उन्होंने खुद मदिस्तता कर इस युद्ध को रुकवा कर शिवभक्त मालनी का विभा यम्राद से कर वाया कोला नदी के तट पर आज भी शिवभक्त मालनी द्वारा तैयार किया गया बालू का शिवलिंग और उस पर हेमान पंथी कारीगरु द्वारा भव्य निर्मान किया हुआ मंदे श्रद्धालू के लिए आस्ता का केंद्र बना हुआ है यहां की मांगी हुई हर मनुकामना यता शीगर पूर्ण होती है ऐसी आस्ता प्रचलित है माशिवरातरी के पावन परोपर हर वर्षिव मंदिर देविस्थान ट्रस्ट द्वारा रामायन महाभारत भागवत गीता आधी का भव्वी आयूजन कर इस अवहर को मा पूम विधर्ब से पदारे हजारों हजाज शिव भक्तों की उपस्तिती इस आयोजन को विशाल मेले में परिवर्थित करता है एक मार्च को संपन होने वाले महाशिवरातरी महाउसब हेतु मंदिर परिस्थर को अत्यादिक रोशनाई से सजाया जारा है शिम मंदिर की रो पूजन हेतु ट्रस्च के अध्यक्षिन नर्सिंग हजारी सचिव लोकेश सेफ के विश्वस्त किशोव पटेल एडवोकेट चंद्रशेकर बरेचिया एडवोकेट भूपेंद्र पूरे मनोच वसवार आत्माराम कमाले नामदेव साब जी श्री किशन महदोले आधी परि